जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 7.2 का क्वेश्चन नंबर नाइन। इसमें हमें बोला है ए माइनस टू और टू और बी टू और एट को जोड़ते हुए रेखाखंड के चार समान भाग में विभाजन करने वाले बिंदुओं के याम हमें यहाँ पर फाइंड करने हैं। तो ये देखिए, ये है हमारा ए बी, इसके चार हिस्से हैं A P P Q Q R R B, okay, और सभी जो है वो बराबर हैं। तो हमें पी क्यू आर के याम यहाँ पर शोधने मतलब कि फाइंड करने हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे माना पी क्यू और आर, यानी कि पी क्यू और आर, पी क्यू आर, ये ए, तो ए के बिंदु है माइनस टू और टू और बी, बी के जो हमें बिंदु दिए गए हैं दो और आठ को जोड़ने वाले को जोड़ने वाले रेखाखंड, ये हमें सब लिखना पड़ेगा क्वेश्चन बताने के लिए। चार समान भाग में, चार समान भाग में विभाजन करने वाले बिंदु हैं, बिंदु हैं, ओके। माना पी क्यू आर ये ए और बी को जोड़ने वाले रेखाखंड चार समान भाग में विभाजन करने वाले बिंदु हैं। कौन कौन? पी क्यू और आर, पी क्यू और आर, ओके। तो यहाँ पे देखिए, अब जो क्यू है वो ए और बी का मध्य बिंदु है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्यू ए बी का मध्य बिंदु है। तो यहाँ पर हम मध्य बिंदु जो है सूत्र लगाकर, ठीक है, ये मध्य बिंदु का सूत्र लगाकर हम यहाँ पर क्यू के जो याम है वो फाइंड करेंगे। तो मध्य बिंदु सूत्र देखिए यह रहा X one plus X two upon two, Y one plus Y two upon two. तो हम ए बी के बिंदु ले रहे हैं, ठीक है, ये ए के बिंदु हैं और ये बी के बिंदु हैं। तो ए में तो मध्य बिंदु सूत्र लगाते हैं, minus two plus two upon two comma Two plus eight upon two. इसको सॉल्व करेंगे। पहले देखिए हमने सूत्र कैसे लगाया। ए और बी के बिंदु हैं तो ए और बी के देखिए माइनस टू और टू तो टू और एट, तो यहाँ पे एक्स वन हो गया हमारा माइनस टू और एक्स टू हो गया टू, तो देखो यहाँ पे माइनस टू प्लस टू लगा दिया। वाई वन हो गया टू और वाई टू हो गया एट, तो देखिए टू प्लस एट लगा दिया सूत्र के हिसाब से। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। माइनस टू से टू गया ज़ीरो बटे दो हो जाएगा, आठ और दो दस बटे दो हो जाएगा, ठीक है। ज़ीरो से दो को भाग करेंगे तो ज़ीरो और दो से कट गया यहाँ पर दस, तो हमारा आंसर आ गया ज़ीरो और फाइव। ये आ गए हमारे क्यू के बिंदु, ठीक है। अब जो P है हम यहाँ पर लिख देते हैं P, P A Q का मध्य बिंदु है, ओके, मध्य बिंदु है। देखो जो P है वो ए क्यू का मध्य बिंदु है, तो ए क्यू के पॉइंट्स हमारे पास आ चुके हैं। क्यू के पॉइंट्स आए हैं ज़ीरो और फाइव, यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट्स की मदद से अब हम P की वैल्यूज़ निकालेंगे, क्योंकि P जो है वो ए क्यू का मध्य बिंदु है। इसी तरह से अगली बार जो R है वो Q और B का मध्य बिंदु है, तो Q और B के पॉइंट्स के पॉइंट्स की मदद से हम R की वैल्यूज़ को निकालेंगे, जैसे अभी हम P की वैल्यूज़ को निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें मध्य बिंदु सूत्र लगाना पड़ेगा, तो सूत्र के हिसाब से माइनस टू प्लस ज़ीरो, यहाँ पे हमने ये मध्य बिंदु सूत्र लगाया है टू, और यहाँ पर two plus five upon two, A Q के पॉइंट से हमने यहाँ पर मध्य बिंदु सूत्र लगाया है। तो इसे सॉल्व करेंगे। माइनस दो में से ज़ीरो गया तो minus two upon two comma पाँच और दो हो गए सात बटे दो, दो से दो कैंसिल, तो यहाँ पर आ गया माइनस वन और यहाँ पर सेवन बाय टू। ये आ गए हमारे P के पॉइंट्स। तो P के पॉइंट्स को हम यहाँ पे लिख देंगे minus one seven upon two. अब इसी तरह से आर के पॉइंट्स निकालेंगे Q और B के पॉइंट्स की मदद से। पहले हम लिखेंगे आर क्यू बी का, क्यू बी का मध्य बिंदु है, ओके, ठीक है। तो क्यू बी के पॉइंट्स की मदद से हम मध्य बिंदु सूत्र लगाकर आर के पॉइंट्स निकालेंगे। तो यहाँ पर सूत्र लगाएंगे मध्य बिंदु का, Zero plus two upon two comma five plus eight upon two solve करेंगे, दो ज़ीरो, दो और ज़ीरो को प्लस करेंगे तो दो अपॉन टू, पाँच और आठ तेरह बटे दो, दो से दो कट गया तो यहाँ पर आंसर आया एक और तेरह बटे दो, ठीक है। ये आ गए हमारे आर के बिंदु, यहाँ पर हमारे पी के बिंदु आ गए थे और सबसे पहले हमने क्यू के बिंदु यहाँ पर निकाले थे। तो यहाँ पर हम सबके बिंदु लिख देंगे। अब यहाँ पर लिखेंगे minus one seven by two, ये थे हमारे क्यू के बिंदु, तो क्यू बराबर, ठीक है। फिर हमने निकाले पी के बिंदु, तो पी के बिंदु क्या क्या आए, सॉरी यहाँ पे ज़ीरो और फाइव था, ज़ीरो और फाइव, ठीक है, ये क्यू के बिंदु थे। फिर पी के बिंदु हमारे आए माइनस वन और सेवन बाय टू, ठीक है। फिर आर के पॉइंट्स आए हमारे एक और तेरह बटे दो। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर टेन है, इसमें बोला है समबाजू चतुष्कोण के क्रमिक शिरोबिंदु हैं तीन ज़ीरो चार पाँच minus one four minus two minus one हो तो उसका हमें क्षेत्रफल निकालना है। अब समबाजू चतुष्कोण है, समबाजू, तो समबाजू देखते हैं पहले होता कैसे है। ये शेप ले लेते हैं यहाँ से, समबाजू, ये देखिए मैं आपको बनाकर बताती हूँ। ये है हमारा, ये आप समबाजू, ठीक है, ये समबाजू हो गया। अब इसके हमें पॉइंट्स दिए हुए हैं और ये सात चार वन टू थ्री फोर क्रमिक, यानी कि देखो ए बी सी डी, ठीक है। तो ए के पॉइंट हमारे हो गए तीन ज़ीरो, बी के पॉइंट हो गए चार पाँच, सी के पॉइंट हो गए माइनस वन फोर और डी के हो गए माइनस टू माइनस वन, ठीक है। क्रमिक बोल रहे हैं ना, क्रमिक, तो क्रमिक यानी कि A B C D, okay. तो उसका क्षेत्रफल हमें निकालना है, तो क्षेत्रफल निकालने के लिए पहले हम यहाँ पे इसके विकर्ण बना लेंगे, ये ए सी और ये बी डी, ओके, ये इसके विकर्ण हो गए। अब हम सम को सॉल्व करेंगे। समबाजू चतुष्कोण का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है, पहले हम वो लिखेंगे। समबाजू चतुष्कोण का क्षेत्रफल होता है एक बट्टे दो और विकर्णों का गुणाकार, विकर्णों का गुणाकार। ये होता है आपका समबाजू क्षेत्रफल, सॉरी समबाजू चतुष्कोण का क्षेत्रफल, ठीक है। तो इसमें विकर्ण क्या है हमारे, ए सी और बी डी। तो ये क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें ये फार्मूला यूज़ करना पड़ेगा, और ये फार्मूला यूज़ करना है तो हमें विकर्णों का गुणाकार पहले यहाँ पर फाइंड करना होगा। तो विकर्ण क्या है, ए सी और बी डी, ठीक है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर विकर्ण क्या क्या है हमारे, ए सी और बी डी, ठीक है। तो सबसे पहले अंतर सूत्र लगाकर ए सी के पॉइंट्स, ए सी के क्या क्या पॉइंट है, देखो ए के पॉइंट हैं तीन जीरो, ठीक है, ये हो गए ए के पॉइंट। और सी के पॉइंट क्या है यहाँ पर, माइनस वन और फोर। तो यहाँ पर हम लगाएंगे अंतर सूत्र, अंतर सूत्र, अंतर सूत्र, अंतर सूत्र है X one minus X two plus Y one minus Y two. तो यहाँ पर हम अंतर सूत्र लगा रहे हैं थ्री प्लस वन का वर्ग। देखो ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ठीक है, plus Y one, Y one है ज़ीरो और वाई टू है फोर। यहाँ पर हमने अंतर सूत्र लगा दिया, ओके। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं। तीन और एक हो गया चार, चार का वर्ग प्लस यहाँ पर भी चार का वर्ग और ये रूट चार का वर्ग सोलह, चार का वर्ग सोलह, सोलह और सोलह हो गए बत्तीस, ठीक है। तो बत्तीस का यदि हम एलसीएम लेंगे, यहाँ पर ले लेते हैं रफ में, दो सोलह, दो अट्ठे सोलह, दो चौक आठ, दो दूनी चार, दो एकम दो, ओके। तो यहाँ पर देखो हमारा क्या आया एलसीएम, दो गुणा दो गुणा दो, कितनी बारी है, पाँच बारी है, ओके, दो गुणा दो। तो इस, इसका मतलब होता है पेयर में से बाहर निकालो, है ना। तो पेयर में से बाहर निकाल लिया, इसका पेयर नहीं बन रहा तो ये अंदर ही रहेगा, दो दूनी चार रूट टू, ये आ गया हमारा ए सी। क्या आ गया ये? अभी हमें बी डी भी निकालना है, तो बी डी के पहले पॉइंट लिखते हैं। बी के पॉइंट हैं यहाँ पर फोर और फाइव, और डी के पॉइंट हैं भाई, डी के हैं माइनस टू माइनस वन। अंतर सूत्र लगा रहे हैं, ये हमारा अंतर सूत्र है। X one minus X two लगाएंगे पहले, तो एक्स वन, एक्स वन है फोर और एक्स टू है माइनस टू, ठीक है। तो हो गया फोर माइनस टू का वर्ग प्लस प्लस हो जाएगा, क्या है यहाँ पर? Y one minus y two तो वाई वन है फाइव और वाई टू है वन, ओके, यहाँ पर ये प्लस हो जाएगा। ये रूट डाल दिया, अब इसे सॉल्व करते हैं। चार और दो छः छः का वर्ग, पाँच और एक छः छः का वर्ग और ये आ गया रूट, ठीक है। तो <clears throat> छः का वर्ग छत्तीस, छः का वर्ग छत्तीस छत्तीस और छत्तीस हो गए बहत्तर बहत्तर का ले लो एलसीएम, बहत्तर का एलसीएम, ओके। दो तिया छः, दो छः बारह, फिर दो से करेंगे, दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह, दो निम अट्ठारह, तीन तिया नौ, और ये हो गया आपका तीन एक कम तीन, ठीक है। तो इनको सबको लिख देते हैं यहाँ पर, कितनी बारी है? दो है तीन बारी और तीन है दो बारी, ओके। इस पर रूट आ जाएगा। अब रूट का मतलब ये है पेयर में से बाहर निकालो, तो दो का पेयर बन रहा है, तीन का पेयर बन रहा है, लेकिन जिस दो का पेयर नहीं बन रहा वो रूट में ही रहेगा। तीन दूनी छः रूट टू, ठीक है। तो हमारी एक वैल्यू ये आ गई, एक वैल्यू ये आ गई, यानी कि ये हमारा ए सी है और ये हमारा बी डी है, ठीक है। तो अब इसको हमें सॉल्व करना पड़ेगा। सूत्र क्या था हमारा? सूत्र था ये, यहाँ पर सॉल्व करके बताती हूँ आपको। एक बटे दो विकर्णों का गुणाकार, तो विकर्ण क्या आए हैं हमारे, देखो ए सी आया है हमारा फोर रूट टू, ये रहा, ठीक है, फोर रूट टू, और बी डी आया है हमारा सिक्स रूट टू, तो इसको भी गुणा कर देंगे, ठीक है। इसे सॉल्व करते हैं, एक बट्टे दो गुणा चार को छः से गुणा करो तो चौबीस गुणा रूट टू को रूट टू से गुणा करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा टू, क्योंकि जब भी रूट में नंबर गुणा होते हैं और वो एक जैसे हों, ठीक है, तो यहाँ पर एक नंबर बाहर आ जाएगा। पहले चार को छः से गुणा कर दिया चौबीस, अब रूट में सेम नंबर है और वो गुणा हो रहे हैं तो एक नंबर हमारा बाहर आ जाएगा। अब ये सब यहाँ पर गुणा हो रहे हैं तो दो से दो कट जाएगा, आंसर आएगा चौबीस, ठीक है। ये आ गया आपका विकर्णों, सॉरी समबाजू चतुष्कोण का क्षेत्रफल आ गया चौबीस, ठीक है। तो इस तरह से हमारे सभी बिंदु यहाँ पर आ चुके हैं, तो क्षेत्रफल हमारा चौबीस हो गया है। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।